हाय गाइस, कैसे हैं आप? मैं हूं मोनिका और आप देख रहे हैं मेरा चैनल Cook with Monika. दोस्तों आज हम बात करेंगे नाश्ते की, हेल्दी ब्रेकफास्ट की। हम ऐसा नाश्ता करें जिससे दिन भर हम चार्ज अप रहें, सारे दिन की जिम्मेवारियां निभाने के लिए, दौड़ भाग के लिए। तो नाश्ता कुछ लोग स्किप कर देते हैं और सच बताऊं तो मैं भी कई बार ऐसी गलती करती हूँ। तो आज मैं एक बेहतरीन सी नाश्ते की रेसिपी लेकर आई हूँ जो कि आपको बिल्कुल आसानी से बन जाएगी और सारा दिन मेहनत के लिए आपको जो जो न्यूट्रिएंट्स चाहिए ना वो भी मिल जाएंगे। उसके अलावा वो हेल्दी तो होगी, साथ में आप वज़न कम करना चाहते हैं तो भी अच्छी है, आप वज़न नहीं कम करना चाहते तो भी खा सकते हैं। आप अगर फिट रहना चाहते हैं, बिल्कुल तंदुरुस्त रहना चाहते हैं तो आपको ये रेसिपी ज़रूर बनानी होगी और बहुत ही आसान है। बस वो दो चार चीज़ें आपस में मिलाएंगे और हम फटाफट से बढ़िया सी नाश्ते की ये रेसिपी फॉलो करेंगे ना। आप अगर ऑफिस जाते हैं तो भी आपके लिए अच्छी है, आप फटाफट से डिब्बी में बनाकर भी ले जा सकते हैं। जितनी ज़्यादा ये सौगी होती जाएगी ना रेसिपी, उतनी ज़्यादा टेस्टी होती जाती है। तो कैसे बनानी है वो रेसिपी, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं।
तो चलिए बनाना शुरू करते हैं इस बेहतरीन सी नाश्ते की रेसिपी को। पावर पैक बिल्कुल रेसिपी है ये। इसमें चाहिए दही, एक कप दही लेंगे। साथ में देख रहे हैं म्यूसली है, बनाना है, गुड़ है, एप्पल है, कितनी न्यूट्रिशियस चीज़ है ना। जो म्यूसली मैं इस्तेमाल कर रही हूँ मैंने मिक्स की हुई है। इसमें कुछ ओट फ्लेक्स हैं, कुछ वीट फ्लेक्स हैं, कुछ कॉर्न फ्लेक्स हैं। आप बाज़ार से मिक्स्ड म्यूसली जो मिलती है ना, बस ये देखें कि उसमें शुगर ना एडेड हो। पहले से चीनी पड़ी रहती है ना तो फिर वो बहुत मीठी होती है। हम लोग फ्रूट्स वाली म्यूसली लेते हैं, उसमें खूब सारी चाशनी चढ़ी होती है। तो आप सिंपल लीजिए, पैकेट खरीदते टाइम आप बॉक्स पर लिखे इंग्रेडिएंट्स को देख के पढ़ के ही लें और जो आपको पसंद आए कम कैलोरीज वाली वही लेंगे। और साथ में हमें चाहिए फ्रूट्स। फ्रूट्स में मैं ले रही हूँ बनाना और एप्पल। एप्पल तो बहुत ही अच्छा रहता है, सबको रोज़ खाना चाहिए एक एप्पल। और बनाना आप क्या सोच रहे हैं कि आप डाइट करें वज़न बढ़ जाएगा, बनाना नहीं ऐड करना, आधा ऐड कर लेना भाई, ज़रूर ऐड करना, बहुत ही अच्छा होता है। मीठे के लिए मैं गुड़ ऐड करूँगी, पूरी डली नहीं ऐड करी, छोटा सा टुकड़ा मैं गुड़ का ऐड करूँगी। मिठास के लिए आपको गुड़ नहीं ऐड करना, हनी ऐड कीजिए। गुड़ बहुत अच्छा रहता है, हीमोग्लोबिन बढ़ाता है, खून बढ़ाता है, खून साफ करता है। और ये एक और बड़ी जादुई चीज़ है दालचीनी का पाउडर, यानी कि सिनेमन पाउडर। सिनेमन हमारी स्किन के लिए अच्छी है, बालों के लिए अच्छी है, त्वचा के लिए अच्छी है। जैसे कि मैंने अभी कहा, सिनेमन को ऐड करेंगे, टेस्ट भी बढ़ाएगी, हेल्थ भी बढ़ाएगी, टेस्टी बहुत हो जाएगा सिनेमन ऐड करने से। और थोड़े से सीड्स ऐड करेंगे, लेकिन जो मैं आपको सारे इंग्रेडिएंट्स दिखा रही हूँ सारे हम ऐड करेंगे, लेकिन थोड़े थोड़े, जैसे स्प्रिंकल कर देंगे कुछ, इसमें फ्लैक्स सीड्स हैं, थोड़े पम्पकिन सीड्स हैं, और साथ में इसमें हमने जो दूसरे सीड्स ऐड किए वो है सनफ्लावर सीड, जो कि स्किन के लिए भी बहुत अच्छे हैं, बालों के लिए भी अच्छे हैं। एक वॉलनट भी ऐड करेंगे, एक वॉलनट काफ़ी रहेगा। और चार से पाँच बादाम, दो से तीन किशमिश, काजू नहीं ऐड कर रहे हैं। तो इन सबको हम मिक्स करके बहुत ही अच्छा हेल्दी ब्रेकफास्ट बना रहे हैं, जो एक खाने में किसी डिज़र्ट से, बढ़िया डिज़र्ट से कम नहीं होगा। तो मैं इसे ग्लास में बना रही हूँ, किसी बॉल में बना सकते हैं। अब सबसे पहले मैं दही ऐड कर रही हूँ। दही आप घर पर जो आपने दही जमाया हुआ वो ले लेते हैं।
दो बड़े चम्मच मैंने पहले दही ऐड किया है, उसके ऊपर मैं दो से तीन चम्मच म्यूसली ऐड कर रही हूँ। आप इसमें ओट्स अलग से ओट्स और अलग से कॉर्नफ्लेक्स के साथ बना सकते हैं। अगर आप थोड़े कॉर्नफ्लेक्स, थोड़े ओट्स मिक्स करके भी इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर से मैं दही ऐड कर रही हूँ ताकि थोड़ी क्रंचीनेस के साथ थोड़ा सॉफ्टनेस भी आ जाए। देखिए हमारी एक लेयर कंप्लीट होगी। अब उसके ऊपर मैं कटा हुआ सेब यानी कि मैंने एप्पल के कुछ टुकड़े लगा दिए। आप आधा सेब डाल सकते हैं, पूरा सेब खाना चाहें तो पूरा सेब भी खा सकते हैं। सेब के टेस्ट को बढ़ाने के लिए जादुई जो हमने पाउडर रखा है ना, ये दालचीनी का पाउडर, ये स्प्रिंकल कर रही हूँ, यानी कि सिनेमन पाउडर। आधा टीस्पून से थोड़ा कम मैं स्प्रिंकल कर रही हूँ, जो कि टेस्टी भी लगेगा और हेल्दी भी रहेगा। और गुड़ को भी अभी हम थोड़ा सा डालेंगे। गुड़ को मैं ग्रेट करके ऐड कर रही हूँ तो एक टीस्पून ग्रेटेड गुड़ है। आप चाहें तो गुड़ की जगह एक टीस्पून हनी ऐड कर सकते हैं, नहीं तो सेब मीठा होता है, बनाना भी मीठा होता है। आप नहीं ऐड करना चाहें ना ऐड करें, मैं इसे टेस्ट से ज़्यादा गुडनेस के लिए ऐड कर रही हूँ। फिर से मैं दही ऐड कर रही हूँ तो मैं इस रेसिपी में एक कप दही पूरा इस्तेमाल कर रही हूँ। और अब हम इसमें डालेंगे बनाना के पतले पतले स्लाइसेस, जो कि टेस्ट को बढ़ा देंगे, हेल्थ को भी बढ़ा देंगे। आप बनाना की जगह इसमें आप और कुछ भी फ्रूट ऐड करना चाहें ऐड कर सकते हैं, लेकिन बनाना ज़रूर खाना चाहिए, सुबह एक बनाना बहुत ज़रूरी खाना। अब मैं इस पर फिर से क्रंचीनेस के लिए और दिखने में अच्छा लगे फिर से वही म्यूसली जो हमारा मिक्स है वो ऐड कर रही हूँ। और मैंने जैसे कि आपको कहा म्यूसली नहीं लेके आए तो कोई बात नहीं, कॉर्नफ्लेक्स घर पर रखें, उसमें थोड़े ओट्स मिलाकर भी यूज़ कर सकते हैं। और देखिए अब इसमें मैंने सीड्स भी स्प्रिंकल कर दिए हैं, जिसमें पम्पकिन सीड्स हैं, फ्लैक्स सीड्स हैं और साथ में हैं सनफ्लावर सीड्स। थोड़ा सा वॉलनट भी रख दिया है, थोड़ा सा मैंने रेजिन्स यानी किशमिश भी है और इस पर अब बादाम को भी, ये कच्चा बादाम ही है, इसको काट कर हम इसके टुकड़े भी लगा देते हैं। तो देखिए हमारा बेहतरीन सा डेजर्ट नहीं, डेजर्ट नहीं, हमारा ब्रेकफास्ट बहुत ही बढ़िया वाला रेडी हो गया। आपको भी टेम्पटिंग लग रहा है ना, देख के दिल कर रहा है ना अभी बनाऊं भैया, आज तो मैं कल तो सुबह यही खाऊंगी मैं। दही रखा है ना, दही और ये सब बादाम किशमिश तो घर पे रखी रहती है, कॉर्नफ्लेक्स भी आजकल सब लोग खाते हैं, ओट्स भी सब खाते हैं, लेकिन क्या होता है खाने में मज़ा नहीं आता, तो इस तरीके से बनाइए बहुत मज़ा आएगा।
तो देखिए हमारी हेल्दी सी बिल्कुल हेल्दी वाली ब्रेकफास्ट रेसिपी जो है बनकर रेडी हो गई है। और मैं सच में बोलूँगी, मैं ये रेसिपी अगर आपको बोलूँगी मैं सिर्फ यही खाती हूँ हर रोज़ ब्रेकफास्ट में, नहीं, इसकी मेरी कोशिश रहती कि मैं इस रेसिपी को कम से कम हफ्ते में एक दिन ज़रूर खाऊं और मैं खाती भी हूँ, क्योंकि मुझे वैसे फ्रूट खाने में बहुत चोर हूँ मैं, फ्रूट नहीं खाती, बड़ा बड़ा ख़राब हो जाता है। लेकिन इस तरीके से अगर हम कुछ अपने लिए करें, बनाएं, क्योंकि सारा दिन सबके लिए तो भागते हैं ना, अपने लिए भी कुछ करना चाहिए। अब कंट्रोल नहीं हो रहा, ज़रा खा के बता दूँ।
वैसे अगर आप रोज़ खाना चाहें तो भी हर्ज नहीं है, जल्दी वज़न कम करना चाहते हैं तो रोज़ खा सकते हैं।
बहुत ज़्यादा अच्छी है। सिर्फ दही है, दही में हमने फ्रूट्स डाले, नट्स डाले, सीड्स डाले हैं और जो सिनेमन डाली ना, मज़ा आ गया। आप प्लीज़ ये रेसिपी बनाइए। अगर आपने रात को शादी में जाके या कहीं बुफे में जब हम खाते हैं ना खाना खाना क्या ना, जब बुफे में डिनर करके आए या किसी के यहाँ डिनर करके आए या फिर हैवी खाया हो या आपको लग रहा है बहुत हैवी खा लिया, मुझे लाइट ब्रेकफास्ट करना है और ऐसा ब्रेकफास्ट करना है जिसे पकाने में मेरे बहुत टाइम ना वेस्ट हो जाए तो ये बहुत ही आइडियल रेसिपी है। इसमें बनाना है एप्पल आप अपनी शौक से चीज़ें डाल सकते हैं। जैसे आप उस तरह की रेसिपीज जो आपको हेल्प करें कि आपको टेंशन ना दें और खाने के बाद आपको लगे कि आप वाकई बहुत बढ़िया चीज़ भी खा ली और टेस्ट भी है और हेल्थ भी तो वो रेसिपीज लेके आती रहूँगी। तो अगली बार फिर मिलूँगी नई नई रेसिपीज के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए, सेहतमंद रहिए। मेरा चैनल अच्छा लगता है सब्सक्राइब कीजिए, सब्सक्राइब कर लिया है तो आप इसको वीडियो को भी ज़्यादा शेयर कीजिए। आप चाहते हैं आपके फ्रेंड्स भी हेल्दी डाइट खाएं कुछ लोग, तो फिर जल्दी शेयर कीजिएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। सच में आप बहुत अच्छी दालचीनी का मज़ा डाल दिया इसमें। बाय।